दक्षा का होटल अपने लाजवाब जंबो ग्रिल्ड सैंडविच के लिए मशहूर है। जब इसे पुदीना चटनी के साथ परोसा जाता है तो ये लाजवाब है। होटल के बाहर लोगों की लंबी कतार एक आम बात है। अगर ऐसे में शनिवार और रविवार हो तो भीड़ बेकाबू हो जाए, इतनी होती है और इसके कारण माहौल बहुत अस्त व्यस्त हो जाता है। होटल की प्रसिद्धि बहुत से लोगों को खींच लाती है, हालाँकि कई बार जगह कम पड़ जाती है और कई नए और पुराने ग्राहकों को निराश होकर लौटना पड़ता है। होटल प्रबंधकों के लिए यह चिंता की बात थी। काफ़ी सोच विचार के बाद उन्होंने समस्या के कारण पता किए। इसका मुख्य कारण है काम का अव्यवस्थित तरीका। किसी एक व्यक्ति पर बहुत अधिक ज़िम्मेदारी का बोझ होने से गलतियाँ ज़्यादा होती हैं। कागज़ की पर्चियों का उपयोग जो ना तो किफायती है और ना ही पर्यावरण के अनुकूल। इन सारी बातों का होटल की कार्य क्षमता पर बुरा असर पड़ता है। हम पेश करते हैं पेंगुइन, एक ऐसा एप्लीकेशन जो आपको इस अव्यवस्था से आज़ाद कर देगी। यह हफ़्ते के अंत में बढ़ती हुई लोगों की भीड़ और कतार को व्यवस्थित करना, लोगों को टेबल या बैठने की जगह देना, उनके ऑर्डर लेना, रसोई तक संदेश पहुंचाना, पकवानों का क्रम निश्चित करना, परोसना, ग्राहकों के बिल तैयार करवाना आदि काम कम से कम लोगों के सहयोग से चुटकियों में कर सकता है। हम ये कैसे कर पाते हैं? कतार व्यवस्थित करने के लिए क्यू मैनेजमेंट टूल कतार में खड़े लोगों के लिए टोकन निकालता है। ये टोकन नंबर के आधार पर आने वाले लोगों के लिए बैठने के टेबल की व्यवस्था करता है और खाना पैक करवाने वाले ग्राहकों के पार्सल ऑर्डर का भी ख्याल रखता है। टेबल मैनेजमेंट टूल जो कैप्टन द्वारा संचालित होता है, ग्राहकों से ऑर्डर लेता है। ये केओटी बनाता है और साथ ही रसोई में खाना तैयार हो जाने पर सूचित भी करता है। ये ग्राहकों के बिल भी बना सकता है और भोजन और सेवाओं के बारे में उनकी राय भी ले सकता है। kitchen मैनेजमेंट टूल शेफ को केओटी के आधार पर खाना बनाने में मदद करता है और साथ ही कैप्टन को खाना तैयार होने की सूचना भी देता है। एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजमेंट टूल सबसे मुख्य टूल है जो इन सभी की सूचनाओं को डेटाबेस में रखता है और मुख्य सर्वर का महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। नतीजतन, ग्राहकों के ऑर्डर जल्दी और सही होते हैं। ग्राहकों को सारी सर्विसेज़ जल्दी मिलती हैं। होटल की कार्य कुशलता बढ़ जाती है, जिससे आय अधिक होती है। इस तरह पेंगुइन की सहायता से दक्षा होटल आज भी स्थानीय लोगों के लिए पसंदीदा जगह है।